अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरी आज की वीडियो का टॉपिक ऐसे पौधे हैं जो कि सांपों को अपनी तरफ मुतवज्जा करते हैं और सांपों के इनकी तरफ मुतवज्जा होने की रीज़न क्या होती है। तो चलिए जानते हैं आज की इस वीडियो में। इसमें जो सबसे पहला है वो है टाल फेस्क्यू और दूसरा प्लांट है बुफेलो ग्रास। ये दो ऐसे पौधे हैं जिन पे जो सांपों की किस्म आती है उसमें गार्टर सांप और कारण सांप होते हैं। ये सांप इनकी तरफ इसलिए बढ़ते हैं क्योंकि घास में सांप को शिकार करना बहुत आसान हो जाता है और वो बहुत आसानी के साथ अपने छोटे छोटे शिकार की तरफ बढ़ जाता है। इसलिए इनमें सांप इसलिए बढ़ जाता है ताकि वो अपने शिकार को आसानी के साथ शिकार कर सके। इसके बाद जो नेक्स्ट है वो है वाटर लिली। वाटर लिली में जो सांप पाया जाता है वो वाटर सांप और कॉटन माउथ होता है। इस तरह के पानी के पौधे मेंढकों और मछलियों को अपनी तरफ मुतवज्जा करते हैं, जिससे वो पानी से मोहब्बत करने वाले सांपों के लिए एक भरपूर खुराक का मरकज़ बन जाते हैं और सांप इनकी तरफ मुतवज्जा होते हैं। नेक्स्ट है ब्लैकबेरी। ब्लैकबेरी पे जो स्नैक आता है वो रेड स्नैक और किंग स्नैक होते हैं। ये सांप झाड़ीदार पौधों की तरफ इसलिए बढ़ते हैं क्योंकि ये झाड़ीदार पौधा होता है और ये बेर पैदा करता है जो चूहों को बहुत ज़्यादा पसंद होता है। चूहे इन बेरों को खाने के लिए इसकी तरफ मुतवज्जा होते हैं, उनकी तरफ बढ़ते हैं और ये चूहे सांप की खुराक बनते हैं। इसलिए सांप ब्लैकबेरी के पौधे पर आते हैं क्योंकि वो चूहों को शिकार करते हैं। नेक्स्ट जो प्लांट है वो है लिवेंडर। लिवेंडर में जो सांपों की सम आती है वो गार्टर सांप और कोरल सांप होते हैं और इसके साथ ही जो नेक्स्ट प्लांट है वो है मिल्कवीड। ये दोनों पौधे जो हैं ये खुशबूदार होते हैं, लेकिन सांप के इन दोनों पौधों पर आने की वजह इनकी खुशबू हरगिज़ नहीं होती है। सांप पौधों पर कभी भी उनकी खुशबू की वजह से हरगिज़ नहीं आते हैं। अगर आप ये समझते हैं कि सांप को खुशबू पसंद होती है इसलिए वो पौधों की तरफ बढ़ते हैं, जैसे कि raat ki rani भी होता है। raat ki rani का पौधा भी एक ऐसा पौधा है जो कि खुशबूदार है, लेकिन सांप कभी भी पौधों की तरफ उनकी खुशबू की वजह से हरगिज़ नहीं बढ़ते, बल्कि इनकी मुख्तलिफ रीज़न होती हैं। लिवेंडर और मिल्कवीड ये जो दो पौधे हैं ये खुशबूदार फूल पैदा करते हैं जो मुख्तलिफ किस्म के कीड़ों को अपनी तरफ मुतवज्जा करते हैं और बदले में कीड़ों की मौजूदगी छोटे शिकारी जानवरों जैसे छोटी छिपकलियों और मेंढकों को अपनी तरफ मुतवज्जा करते हैं, जिससे ये सांपों के लिए एक कसीर सतही खुराक का जाल बनता है और सांप इन छिपकलियों और मेंढकों को खाने के लिए इन पौधों की तरफ बढ़ते हैं और इनमें छुपकर इन छोटे शिकारी जानवरों का शिकार करते हैं। नेक्स्ट जो प्लांट है वो है क्लोवर। क्लोवर एक ऐसा पौधा है जो कि बिस्तरों की तरह ज़मीन पर बिछा हुआ होता है और चूंकि ये पौधा बहुत ज़्यादा घना होता है और घना होने की वजह से सांप इसमें अपने आप को छुपा लेते हैं और इस तरह छुप कर सांप को अपने शिकार को शिकार करना बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है। तो इस तरह क्लोवर के पौधे में सांप अपने आप को छुपा लेता है, तो आप ऐसा पौधा भी अपने घर में हरगिज़ मत लगाइए। सांप हमेशा शिकार करने के लिए पौधों में छुप जाते हैं। तो अब चलते हैं नेक्स्ट प्लांट की तरफ। जो नेक्स्ट प्लांट है वो है आईवी। आईवी पे जो स्नैक आता है वो ग्रीन ट्री पाइथन या वाइन सांप होता है।
बेले और कीपर दरख्तों में रहने वाले सांपों के लिए एक बुलंद शिकार की जगह फराहम करता है। नेक्स्ट प्लांट है संदलवुड। sandalwood का जो दरख्त होता है, इस पे जो सांप आता है वो मशरकी रिबन सांप होता है। सांप धूप में साया तलाश करते हैं और सायादार इलाकों में पनाह लेते हैं। संदल का दरख्त सांपों के आराम के लिए एक मिसाली जगह है, क्योंकि साया देने के साथ साथ ये दरख्त ठंडा भी होता है और नमी जज़्ब करने की सलाहियत की वजह से सांपों को मरतूब और ठंडी हवा भी मुहैया करता है। संदल के दरख्त पर सांप संदल की लकड़ी की खुशबू की वजह से नहीं, बल्कि दरख्त के ठंडा होने की वजह से होते हैं। इसलिए संदल का दरख्त भी आप अपने घर में हरगिज़ मत लगाइए। नेक्स्ट जो प्लांट है वो है अगावे। अगावे में जो सांप की किस्म आती है उसमें रेटल स्नेक और साइड वाइंडर्स होते हैं। ये सांप इन पौधों पर इसलिए आते हैं कि ये पौधे खुश्क हालात के मुताबिक अपने आप को ढाल लेते हैं और सहरा के मुवाफिक सांपों के लिए जगह पेश करते हैं। इनकी साख्ती पेचीदगी सांपों जैसे रेटल सांप के लिए साया और इनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा फराहम करती है। इसलिए ये सांप अपने आप को इन पौधों में इसलिए छुपा लेते हैं क्योंकि ये पौधे उनको ठंडक फराहम करते हैं।
नेक्स्ट प्लांट है सगवारो कैक्टस। सगवारो कैक्टस पे आने वाले जो सांप होते हैं इसमें रेटल स्नेक और साइड वाइंडर्स होते हैं। इस पौधे की जो रीढ़ की हड्डी होती है ये जानवरों को अपने ऊपर चढ़ने से रोकती है, लेकिन सांप इस पर बगैर किसी मशक्कत के बहुत आसानी के साथ चढ़ जाता है और अपने शिकार को बहुत आसानी के साथ शिकार कर लेता है।
और
नेक्स्ट है सनोबर का दरख्त। सनोबर के दरख्तों के घने पत्ते सांपों के पसंदीदा शिकार के लिए घोंसले के लिए एक मिसाली रहाइशगाह बनाते हैं, जो अक्सर दरख्तों के साए में इनके घर या घोंसले बनाता है। इसकी वजह से सांप अंदर घुसने लगते हैं। सनोबर के दरख्तों का ताल्लुक कुछ सकाफतों में लंबी उम्र, मजबूती और यहाँ तक कि उदासी से भी रहा है। कब्रों के करीब सनोबर के दरख्त लगाना या उन्हें कब्रों के पत्थर के तौर पर इस्तेमाल करना कदीम अकीदे की अक्कासी करता है। सनोबर के दरख्तों के साथ सांपों का बहुत पुराना ताल्लुक रहता है कि सांप इसमें बसने वाले जो परिंदे होते हैं उनके घोंसलों में दिए जाने वाले अंडों का शिकार करता है और उन अंडों को खाता है। नेक्स्ट है हनी सकल। हनी सकल के पौधे अपने खुशबूदार फूलों के लिए मशहूर हैं और इन पौधों के जो फूल हैं इतने खुशबूदार होते हैं कि इस पर शहद की मक्खियां और तितलियां बहुत ज्यादा आती हैं और इन शहद की मक्खियों और तितलियों को खाने वाले जो कीड़े होते हैं वो इनकी तरफ मुतवज्जा होते हैं, उनकी तरफ बढ़ते हैं और जो कीड़े इनकी तरफ बढ़ते हैं सांप इन कीड़ों को बहुत अच्छे तरीके से देख सकते हैं और वो इन कीड़ों को खाने के लिए इस पौधे की तरफ रुख करते हैं। इसके अलावा ये पौधा पनाह और आराम की जगह भी फराहम करता है। इन पौधों के घने पौधों से सांपों को छुपने के लिए जगह मिल सकती है और ये शदीद मौसम में और शिकारियों से बचने के लिए भी इस पौधे के नीचे छुप जाते हैं। नेक्स्ट प्लांट है होस्टस। होस्टस एक ऐसा पौधा है जो बहुत कम देखभाल लेता है और इसे घर में लगाना बहुत ही आसान होता है, लेकिन ये सांपों को अपनी तरफ मुतवज्जह कर सकता है क्योंकि ये पौधा बहुत नम मट्टी रखता है और बहुत नम मट्टी में बहुत अच्छे तरीके से ग्रो करता है और ये नम मट्टी सांपों के रहने के लिए बहुत पसंदीदा जगह होती है। इस पत्तों के नीचे सांप मुनासिब जगह देकर अपने आप को छुपा लेते हैं। इसलिए आप अगर ये चाहते हैं कि आप ये पौधे अपने घर में लगाएं।
और ये पौधे आप अपने घर में लगाना चाहते हैं तो इसके लिए आप कोशिश करें कि हमेशा आप जब भी अपनी ज़मीन में ये पौधा लगा रखा है आपने तो हमेशा 18 इंच ज़मीन से ऊपर रखें और अपने पौधे के जो आपने हार्ड पत्ते होते हैं, जो सख्त पत्ते होते हैं, वो आप पत्ते काट दीजिए और ज़मीन से अपने पत्तों का फासला रखिए नीचे छुपने वाले सांप आसानी के साथ छुप ना सके।
ताकि
तो आप ज़मीन पर रखे हुए जितने भी पत्ते होते हैं, जो ऐसे पौधे हैं जो आपने ज़मीन में लगा रखे हैं और वो पत्ते ज़मीन के ऊपर लटके हुए होती हैं तो आपको नीचे से उनकी कटिंग कर देनी है, क्योंकि पौधे की जो नीचे के पत्ते आप काट लेंगे, इससे पौधे के जो तना होता है, इसको ना सिर्फ हवा मिलेगी, रोशनी मिलेगी, बल्कि किसी किस्म का कोई भी खतरनाक जानवर अपने आप को छुपा नहीं सकेगा और सांप भी आपके पौधों के नीचे आकर नहीं छुपेगा। जब भी आप अपने गार्डन में, अपने क्यारी में या ज़मीन में पौधा लगाएं तो हमेशा एक बात का ध्यान रखें, आपने उन पत्तों को काट देना है जो कि ज़मीन के साथ टच हो रहे होते हैं। तो इस तरह ये पौधे आप अपने घर में लगा सकते हैं।
ये वो तमाम पौधे हैं जिन पर saanp आते हैं और saanp कभी भी पौधों पर उनकी खुशबू या खूबसूरती की वजह से नहीं आते हैं, बल्कि वो हमेशा शिकार करने के लिए आते हैं। हम अपने घर में जो पौधे लगाते हैं तो उन पौधों पर बहुत सी ऐसी फ्रूटिंग्स भी होती है जिन पर saanp आते हैं। इस तरह जो मोतिया प्लांट है, इस पर भी snake पाया जाता है, लेकिन मोतिया प्लांट जो हम अपने घर में गमलों में लगाते हैं, इसमें मोतिये में snake नहीं आता, बल्कि जब इसको झाड़ीदार करके लगाया जाता है और ये बहुत बड़े पैमाने पे फैल जाता है और बॉर्डर की शक्ल इख्तियार कर लेता है, उस टाइम पर इसमें snake भी इसीलिए आता है। और इसमें मुख्तलिफ किस्म के जो छोटे छोटे जानवर आते हैं जो अपने आप को छुपाने के लिए आते हैं, तो saanp उनका शिकार करने के लिए इन पौधों में आकर छुप जाते हैं। और इस तरह raat ki rani का जो पौधा है, इसके बारे में भी बोला जाता है कि इसमें saanp आता है, लेकिन raat ki rani के पौधे पे सांपों के आने की वजह ये हरगिज़ नहीं होती है कि raat ki rani का पौधा सांपों को खुशबू मुहैया करता है, बल्कि saanp इस पौधे के नीचे इसलिए आते हैं कि वो ठंडी जगह को पसंद करते हैं। तो जिन पौधों पर saanp आते हैं, आप इनको अपने घर में लगाने से थोड़ा अवॉइड कीजिए, लेकिन एहतियात बहुत ज़रूरी होती है। आज की वीडियो के हवाले से अगर आपको कोई क्वेश्चन पूछना हो तो comment सेक्शन में ज़रूर पूछिए, मैं इंशाल्लाह आपको उसका ज़रूर जवाब दूंगी। और इसके साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को विजिट कीजिए। मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियोस बहुत ज़्यादा पसंद आएंगी। और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरे आने वाली हर नई वीडियो के साथ आप अपडेट रह सकें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।